नमस्कार प्यारे बचों उमीद करता हूँ सभी स्वास्त होंगे क्लास है B.E.C. सेकेंड एर इंग्लिश मेडियम टेपर है सेकेंड और्गेनिक केमस्टि टोपिक चल रहा था तुम्हारे पास में नाइट्रोजिन कंटेनिंग और्गेनिक कंपाउंड ए नाइट्रोजिन कंटेनिंग फंक्शनल ग्रुप और उसके अंदर हम ने देख लिया था नाइट्रोवाले कंपॉणी को कॉंप्लेट कर लिया था साइनेट कर लिया था आज पूसी सेशन के अंदर हम पढ़ेंगे इसके बारे में देखते हैं थोड़ा आइसोसाइनाट के बारे में तो मेंशन कर लीजिए भीटा आइसोसाइनाट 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 लास कौनसी है B.A.C सेकंड ये और्गेनिक केमिस्ट्री इंग्लिस मेडियम बेटे ठीक अभी देखें इसके उपर बात करते हैं क्या है तुम्हारे पास में आइसोसाइनाट एक ही सोट में देखना है अपने को आइसोसाइनाट आइसोसाइनाट बात को समाजना ये तुम्हारे पास में सी एन ये फर्म है यहाँ पर ये नेगेटिव और ये लोन पर ये दिहान है न तुम्हारे पास में बॉंडिंग यहां से हो रही है माली जे तुम यहां से बॉंडिंग करते हो तो इसे बोलते हैं साइनाट क्या बोलते हैं पेटा इसको साइनाट लेकिन ये दि बॉंडिंग इस नाइट्रोजन से हो रही है यहां से बॉंडिंग होने पर ये नाइट्रोजन अपने लोन पर से ये बॉंडिंग करता है तो इसे बोलते हैं आईसोसाइनाट आईसोसाइनाट अरिवास हमागी, येसे अनु, क्या होगा, एक्ट्वल में बॉन्डिंग होगी, तो कैसे होगी, आईसो सानेड से, कि तुम्हारे पास में, ये जिसे R-plus है, सपोस्देर तुम्हारे पास में R-X होगी, इस ने इस रियक्षन की, ये यहाँ पर, क्या बनेगे ए ट्रिपल यहाँ पर इसके उपर loan pair तो यहाँ पर यह negative पहले से था एक positive ओर आजाएगा यह cancel out हो जाएगा तो इसके उपर क्या बच जाएगा loan pair आई बाहस होगा यह से नो तो यह isocyanide है बेटा आर एंसे जिसमें आप देखते होंगे ऐसे आपने देखा होगा बुक के अंदर आरि बाहस होगा यह देखा होगा बेटा चले आपन बात करें यह देखा होगा तो इसके उपर क्या charge आता है positive इसके उपर क्या आता है negative तो सबसे पहले तो इसके method of preparation की बात करते हैं इसकी बात करेंगे method of preparation की मेथड ओप्रिपरेशन मेथड ओप्रिपरेशन और मेथड ओप्रिपरेशन में क्या बोलेंगे फ्रॉम एलकेल हैलाइड क्रॉम एलकेल हैलाइड क्या करेंगे एलकेल हैलाइड की रियक्शन आप एजी सीन के साथ में करवाओगी है तो एजी सीन यही तो है एजी सीन के साथ में एजी आप रियक्शन करवाओगी है तो क्या बनेगा आर एंसी जो बॉंडिंग बनेगी वो किससे बनेगे नाइट्र देखे हैं इसपे पैर बचो यह जो साइनइड होते हैं यह जो नैट टायल तुमारे पास में होते हैं वह कौन से होते हैं एंबिडेंटिल इनके पास में पास में दोगनर साइट होती है लेकिन एटे एटे वन टाइम only one donor side will be used तो देखी ये side तो यहां से covalent bond बना रही है तो अब ये nitrogen वाला क्या करेगा इसके R के उपर टेक करेगा जिसे ये X क्या निकल जाएगा बाहर तो फिर क्या बन गया R and double bond यहां पर ये positive और ये क्या बटा AZ ये X माइनस क्या करेगा इस AG के उपर अटेक करेगा AG यहां अपने electron दे के बाहर चला जाएगा positive और ये क्या बटा negative तो suppose that इसको क्या मैं ऐसा भी तो लिख सकता हूँ R and ये electron इदर चले जाए इदर transfer हो जाए तो क्या हो जाएगा double bond C और यहां पर दो electron और फो सकता है तुमारे पास में कई बारी से structure को तुम ये भी लिख सकते हो ये लोग वोई बात है ये इसका क्या हो गया method of expression next देखी इसकी chemical reaction chemical reaction हाँ जी बात करें chemical reaction के उपर देखी chemical reaction chemical reaction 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 hx reaction with hx hx आप ये दी hx के साथ में reaction करवा होगे तो क्या बनेगा बेटा and जो product का formation होगा वो क्या होगा and double bond carbon h और ये क्या बेटा x ये hx carbon पर ही जुड़ जाने है तो ऐसा क्यों इसका mechanism देखी है मेकेनिजम देखी क्या है तुम्हारे पास में r and triple bond c इसको क्या बोलूँगा positive इसको क्या बोलूँगा negative इसने जब hx के साथ में reaction किया क्या होगा ये इसको उपर attack करेगा क्योंकि nucleophile है क्या बनेगा r and triple bond यहाँ positive ये h yes or no फिर क्या आएगा तुम्हारे पास में क्या ये ऐसा हो सकता है क्या कैसा कि ये x minus यहाँ पर attack कर दे तो ये electron कहां चले जाए nitrogen के उपर तो क्या बन जाएगा r and double bond c h और ये क्या बेटा x तो आपने क्या देखा कि h x का hydrogen और halogen किसके उपर only carbon के उपर ही उनका addition हो जाना है किसके उपर carbon के उपर ही next reaction देखिए reaction with x2 reaction with x2 reaction with x2 reaction with x2 यदि आप r and c की reaction किसके साथ में करोगे x2 के साथ में करोगे तब क्या बन जाएगा r and double bond c और x और ये क्या बेटा x दोनों जो हैलाइड है वो एक ही carbon पर add up हो जाएगे कैसे बेटा इसका mechanism देखिए mechanism देखिए भई r and triple bond ये positive ये negative x और x इसने यहाँ पर attack किया तो x- क्या निकल गया बाहर r and double bond c ये x समझ में आरी है बात फिर x- ने क्या किया बेटा यहाँ पर attack किया यहाँ जबी sorry कहां करवादी attack ऐसे थोड़ी हो जए इस carbon के उपर take किया ये electron nitrogen के उपर गये क्या बन गया and double bond c x और क्या बेटा x आ गई के बात समझ में next देखो important reaction reaction with ozone o3 reaction with o3 reaction with o3 reaction with o3 rnc की reaction यह दिया आप o3 के साथ करवाओगे तो क्या बनेगा rnc double bond o इसे बोलेंगे क्या बेटा isosynate क्या बना ये isosynate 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 arevason yes or no आप बेटा देहाने ना cs3 nc o3 के साथ में reaction हुई थी और क्या बनाता cs3 n double bond c double bond o जिसे बोलते थे methyl methyl isosynate methyl isosynate जिसे बोलते थे m.i.c. कुछs याद है क्या कुछ याद है क्या अप्र मिथ Rashad m.i.C. कुछ याद है क्या कुछ याद है क्या 1984 1984 BC memang 98 तो लिक लेना, methyl isocyanate gas, methyl isocyanate gas was responsible for, was responsible for Bofall tragedy, Bofall tragedy in December, in December 1984. 1984, अब तो अपना जनम भी नहीं हुआ होगा, आरे बास सौन, चलो बेटा, ये कौन हुआ तुम्हारे पास में, isocyanate complete हो गया, अब ध्यान दिना हम अपना बड़ा topic जो है, वो amine start करेंगे, लेकिन उसको start करने से पहले, तुम्हारे एक छोटा सा topic और है, वो है पिक्रिक एस चोटा सा topic है, पूछ लेता है कई बार exam है, तो mention कर ले ना बेटा, पिक्रिक एसेड, पिक्रिक एसेड, क्या है पिक्रिक एसेड, क्या है पिक्रिक एसेड बेटा, बेंजीन पे OH ग्रूप, और इस OH के और्थू और मेटा पे NO2 ग्रूप, यह जब एड है, present है यहाँ पर इसे बोलते हैं, पिक्रिक एसेड, इसका nomenclature करेंगे, तो क्या हो जाएगा, 2, 4, 6, क्या है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6, Trinitro, Trinitrofenol, 2, 4, 6, Trinitrofenol, 2, 4, 6, Trinitrofenol, 2, 4, 6, Trinitrofenol, Trinitrofenol, इसमें देखे, Method of Preparation, Method of Preparation, Method of Preparation, क्या देखेंगे, from phenol, from phenol, phenol, आपने reaction करवाई, concentration, HNO3, plus concentration, H2SO4, जैसे आपने ये reaction करवाई, तो तुम्हारे पास में देखो, क्या बन रहा है, OH, NO2, NO2, और यहां पर क्या बेटा, NO2, इसे क्या बोलते हैं, पिक्रिक एसिड, क्या बोलते हैं मेटा इसको, पिक्रिक एसिड, मेकनिजम देख लिजे, मेकनिजम देखें, मेंचन तो गर ले न, when phenol react with, when phenol react with, concentration HNO3, in the presence of acidic medium, in the presence of acidic medium, then formation of पिक्रिक एसिड, then formation of पिक्रिक एसिड, देखो, एक चल में होगा क्या, वो ही होगा, जो आज तक होता आ रहा है, यहां से H प्लस आया हूँ, O H2 पोजिटिव, यह बाहर निकला, पोजिटिव भीटा, आई बास आँ, यह क्या करेंगे सबसे पहले हैं, यह एक बार यह बता देता हूँ, O H, और NO2 प्लस, इसने यहां टेक किया, क्योंकि यह benzene ring in the presence of O H group are more, मलब, more electron density are present in benzene, in the presence of O H, तो यह NO2, अब देखो फिर फार्दर reaction हुई, NO2 प्लस, reaction हुई तो देहां देना तुमारे पास में, क्या बना, O H, NO2, यहां पर क्या बना गया बिटा, NO2, फिर फार्दर reaction हुई बिटा, NO2 प्लस के साथ हुई, तो क्या बन गया फार्दर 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 फार्मेशन हो गया, फिर देखते हैं आपन इसकी chemical reaction, क्या देखते हैं बाइसकी chemical reaction, नेक्स्ट मेंजिन कीजिए chemical properties, यह chemical reaction, वैसे यह जो तुम्हारे पास में पिक्रिक एसिड है, यह है क्या बेटा, इसकी physical properties की बात करें तो यह yellow, yellow crystalline solid होता है बेटा, लेब में मिलेगा आपको yellow crystalline solid, yellow crystalline solid, लेब में मिल जाएगा बेटा यह आपको, yellow crystalline solid, नेक्स्ट देखिए इसकी chemical reaction, chemical reaction, chemical reaction, यह है अपना पिक्रिक एसिड, यहां पर यह दी आपने NaHCO3, जो है weak base के साथ में भी यह दी reaction करवाई, मलब यह इतना acidic हो जाता है, strong base के साथ भी reaction करवाने की जरुवत नहीं है, तो यह क्या हो जाएगा, यह O- और यह क्या बेटा, Na+, इतना ज़ौदा acidic होता है, कि weak base के साथ में भी reaction कर लेता है, अब यह देखो, फिनोल का case होता है, तो वहां पर कोन आता है, NaOH, आई बास हमाई, PCL5 के साथ में reaction करवाई, तो PCL5 तो किसके साथ reaction देगा, इसके साथ reaction देगा, यहां पर reaction हो तुमारे पास में, CLNO2, NO2, और NO2, PCL5, आगे बास हमाई, Yes or No, एक reaction और देखनें, chemical reaction में, Na2S, sodium sulfide के साथ reaction करोगे, तो ध्यान देना, यह क्या होती है, selective reaction होती है, यह selective reaction होती है, किसी भी एक group को किसमें करनोट कर देगी है, NH2 में, only किसी भी एक group को, आरे बास में, यह तीन इसकी chemical reaction है, यह तुमारे पास में, कॉन complete हुआ, पिकरीक एसिड, हम इस लेबस और चेक कर लेता हूं, कोई छोटी मोटी चीज़ें नहीं रह गई हो तुमारी, देख लेते हैं, properties of nitro-alcan and nitro-arines, chemical reaction of nitro-alcan, mechanism of nucleophilic substitution reaction in nitro-arin, and their reduction in basic acid, ठीक है ठीक है भी यह, पिकरीक एसिड तुमारा हो गया, हम, अब अपन स्टार्ट करते हैं, अज अपना topic रहेगा, इसे हम स्टार्ट करते हैं, अच्छा topic है बड़े ध्यान से समझना इसको, बड़े ही ध्यान से समझना, एमीन है, और जो तुमारे पास में एमीन है, एक्चुल में यह जो एमीन होता है, वो क्या है एनेस्टू, यह एमीन है, यह ध्यान देना, यह एलिफेटिक हो सकता है, एलिफेटिक हो सकता है, और क्या हो सकती है, यह एरोमेटिक हो सकती है, एलिफेटिक हो सकती है, और क्या हो सकती है बेटा, यह एरोमेटिक हो सकती है, एलिफेटिक का मतलब क्या है, कि जैसे आपने लिखा C2H5, तो ये जो गुरुप है वो क्या है एलिफेटिक तो ये एलिफेटिक हो सकती है और ये हो सकती है बेटा एरोमेटिक हो सकती है एरोमेटिक हो सकती है ये जो एलिफेटिक है वो भी टीन टाइप की हो सकती है तुमारे पास में एक हो सकती है वन डिगरी एमी एक हो सकती है तुम एक हो सकते है तुम्हारे पास में क्या बेटा 3 degree M1 1 degree जो M1 है वो क्या है C2H5 और यहाँ पर क्या बेटा NH2 2 degree M1 है उसमें C2H5 NH और यह क्या बेटा C2H5 3 degree M1 क्या है C2H5 and C2H5 और C2H5 यह 3 degree M1 है आरे बास में यह से नो ऐसे तुम्हारे पास में जो aromatic M1 है वो भी तीन टाइप की है तीन पार्ट में उसको classified किया गया है एक है वोई 1 degree M1 degree M1 1 degree M1 एक है 2 degree M1 और एक है तुम्हारे पास में 3 degree M1 क्या बोलूँगा इसके लिए C6H5 NH2 C6H5 का होल्ट वाइस NH और C6H5 का होल्ट वाइस N आपने एक बात नोट कर लिए होगी कि यदि nitrogen के पास में दो hydrogen present है तो वो 1 degree है एक hydrogen है तो 2 degree है और जब hydrogen ही नहीं हो absent हो तो वो क्या है बेटा 3 degree M1 है बात समझना रही होगी तो अब आप mention करोगे क्या एलिफेटिक M1 एलिफेटिक M1 एलिफेटिक M1 mention कीजिए इसके method of preparation की बात करते हैं आज की class एलिफेटिक M1 एलिफेटिक M1 एलिफेटिक M1 और इसमें बात करते हैं आज की method of preparation की method of preparation method of preparation is first of method of preparation from alkyl halide from alkyl halide from alkyl halide second method है तुमारे पास में है from amide third method जो अपन पाड़ेंगे important ये बेटा from grebyl thalamide from grebyl thalamide grebyl thalamide fourth जो reaction अपन पाड़ेंगे वो पाड़ेंगे from carboxylic acid from carboxylic acid fifth जो reaction देखेंगे वो है from acid chloride और six जो reaction है वो है from nitro compound from nitro compound अपन formation करेंगे अलिफेटिक एमीन का आरे बाद सुन में सबसे पहला method mention कीजिए from alkyl halide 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 rx अच्छा from alkyl halide और इसे देखें बेटा rx react with alcoholic ns3 या यह हो सकता है बेटर तुम्हारे पास में aqueous ns3 then convert into amine हो सकता है तुम्हारे पास में यहाँ one degree amine का formation हो जाए हो सकता है बेटा और क्या बन जाए two degree amine का formation हो जाए three degree amine का formation हो जाए और quaternary ammonium salt का formation हो जाए ऐसी possibility है बेटा अपने पास में यहाँ लिखे when alkyl halide react with aqueous ns3 then one degree two degree three degree and quaternary ammonium quaternary ammonium salt will be formed this reaction this reaction also known as Hoffman reaction Hoffman method बोलोगे आप इसकाइ हो Hoffman method यह लो बेटा next यहाँ पर mention करना reactivity of alkyl halide towards ns3 reactivity of alkyl halide alkyl halide towards ns3 क्या होगी reactivity तो तुम्हें पता होना चीए बेटा यह ns3 reaction करेगा easily जो तुमारे पास में है यहाँ से living group क्या निकल जाएं बाहर तो देखो RI की reactivity सबसे ज़्यादा होती है फिर RBR की फिर RCL की और फिर RF की सबसे कम reactivity होती है मेकनिजम देख सकते हों मेकनिजम तो क्या है रही है simple सी बात simple सी बात है देख लीजी फिर फिर mechanism देख लीजी Rx प्लाइस नस्त्री क्या किया इसने यहाँ attack किया attack किया तो यह क्या बाहर निकल जाएगा क्या बन जाएगा RNS3 यहाँ पर positive यहाँ से hydrogen बाहर निकला तो क्या बन गया RNS2 फिर reaction करवाई आपने Rx के साथ में यह यहाँ attack यह बाहर निकल गया क्या बन गया RHNHR फिर reaction करवाई आपने किस के साथ में? Rx के साथ में फिर nitrogen का loan पर इसके उपर attack किया यह क्या निकल गया बाहर फिर तुमारी Rx के साथ में reaction ही इसने R के उपर attack किया यह क्या निकल गया बाहर तो क्या बने गए तुम्हारे पास में R4 N plus X minus यह लोग यही तब न next लिखे एक्षिन next एक्षिन मेंशन कीजिए from amide from amide from amide from amide from amide क्या बोलेंगे when amide react with when amide react with BR2 yeah X2 in the presence of NOH in the presence of NOH then amine will be formed amine will be formed this reaction also known as this reaction also known as hopman bromamide reaction बेटा एक बात ध्यान देना एक थी hopman method एक है hopman bromamide तो इन दोनों में थोड़ा सा ध्यान रखना hopman method पूछ रहा है कि hopman bromamide reaction पूछ रहा है ठीक है बेटा ये वाली बात आपको ध्यान रखनी होगी क्या लिखोगे पूछी वन ये amine react with X2 in the persistence of then convert into Ame and this reaction also known as and this reaction also known as Hoffman-Bromimide reaction, Hoffman-Bromimide reaction, mechanism mechanism क्या mechanism होता हो mechanism यह तुम्हारे पास में, Amide बेस ने reaction की बेटा NaOH reaction करेगा तो देहाँ, ने न, यहाँ addition reaction नहीं होगी, सबसे पहले यह क्या लेगा H plus लेगा यहाँ से तो यह किस में convert हो गया बेटा NaOH यहाँ पर क्या? negative फिर आपने reaction करवाई इसकी X2 के साथ है यह nitrogen X के उपर attack किया, यह बाहर निकल रहा है आगे बाहर सुन क्या बन रहा है? CO NH negative यहाँ पर X फिर X और X ने इसके उपर यहाँ attack किया नई नई यह नहीं करवाएंगे अब यहाँ पर एक rearrangement करवाएंगे और वो क्या बेटा है? इस R ने यहाँ पर attack किया यह attack करेगा तो यह यहाँ और यह X क्या निकल जाएगा बाहर तो बेटा तुम्हारे पास में देखो यह R कहाँ migrate कर रहा है nitrogen के उपर double bond C double bond O double bond क्यों बना देखो यह जो negative charge यहाँ जाएगा तो यहाँ क्या बनेगा? double bond अब यह migrate क्यों नहीं किया यहाँ इस का group का इस double bond का displacement क्यों नहीं हुआ? क्योंकि यह R अपने electron लेके यहाँ चला गया है तो carbon के पास में bond कितने होते है चार देख लीचे चार bond बना रहा है फिर आपने reaction करवाई कि इसके साथ में S3U plus के साथ में तो क्या बनेगा? R N H C double bond O H फिर बेटा आपने इसकी thermal condition के साथ reaction करवाई तो क्या बनेगा? R N H 2 क्या बनेगा बेटा? R N H 2 चले अपना आगी बेटा यस एनू नक्तर बनेगा यसे नुफल नक्तर डैतर नक्तर देख बनेगा रोल नक्तर प्रूम्तर बनेख रिख फिर शुबर गलु झाल झाल चेसर मैं चेडी कियम से खंद सो प्राइण कोईव निर दे़ हाई हो निर करणा प्राइट ऐसार हुआ किसरे लिगशबिक है इजा फिवरी किने हैजनिनू चेर निर ऌासर किसके किकी प्राइण हुआके फिबग प्रॉिया नाट चेड झेंड सि montrer को तो percept प्रोम ग्रेबिल थेलमाइड रेक्षिन, आरे बात सुन बेटा, देखे भें, इसके उपर अपन बात करते हैं, ग्रेबिल थेलमाइड रेक्षिन, क्या होगा भाई, जदि आपने यहां पर यह थेलमाइड लिया है, और इसकी रेक्षिन पहले तो आपने करवाई किसके साथ में है, कि यह ओएज के साथ में है, फिर करवाई आपने आरेक्स के साथ में है, और फिर करवाई आपने थार्ड एस्ट्रियो प्लस के साथ में है, तो बेटा ध्यान देना तुम्हारे पास में, क्या बनेगा यहां आपने, CW, CW, H, प्लस के साथ में है, यह बनेगा, तो यह कैसे बना, देखिए भी यह, यह कैसे बना होगा, मेकेनिजम देखिए, मेकेनिजम देखिए, देने यहां, H3 प्लस भी ले सकते हो, या, H3 प्लस लेओगे, तब तो वो बने गए, बनेगा, आई बास में, क्येक अभी, चले अपना आगे, बात करें, चलो बैटा, लेकिन मैं कहूँगा, आप यहां पर क्या लिजिए, H2 OH माइनस लिजिए, H2 OH माइनस लिजिए बेटा, अरे बास समझे, ताकि वो एमीन किसम convert न हो जाए, कौर्टनरी के अंदर convert न हो जाए, तो यहां पर क्या आजाएंगी तुम्हारे पास में negative, और यहां पर भी क्या negative है, मेकेनिजम देखिए बेटा इसका, क्या मेकेनिजम रहा हो, मेकेनिजम की बात करते हैं, मेकेनिजम, मेकेनिजम, क्या करेंगे भई, इस KOS ने क्या किया, यहां से H+, को रिम्यू करवाया, यहां क्या आगे, negative, फिर बेटा, तुम्हारे पास में Rx ने reaction की बेट, यह यहां, और यह क्या निकल गया, बाहर, फिर reaction हुई कि इसने किया, OH-, यहां अटेक किया, तो यहां पर जबी अटेक करेगा, बेटा, OH-, तो यहां पर भी अटेक करेगा, एक बार एक अटेक समझा देता हूँ, बाकि अपने आप समझ में आजए, OH, यह क्या बेटा, O-, यह यहां, यह यहां, CWO, OH, यह क्या बेटा, NH- क्या बही, R, तुम्हें पता है, यह CWO, OH तो क्या है, Acid है, तो Acid है, तो यह Hydrogen कहां जाएगी, तुम्हारे पास में, इस Nitrogen के पास में, यह Nitrogen के पास में, Hydrogen है, पहले से लगा दिया करेगा, Sorry, बेटा, NH और यहां पर क्या बही, R, फिर क्या होगा, OH- ने फिर उसके उपर अटेक किया, और अटेक करेगा तो finally, तुम्हारे पास मेंगा CWO-, और CWO-, यहां पर R, NH2, यह Method of Preparation हुआ, इसका क्या बही है, from Gravel Thalamite, I was on, yes or no, बात समझ में आगी होगी, बेटा, बाकी के जो Method of Preparation है, वो अपन, next class में देखेंगे, यह Class अपन, यहीं end करते हैं, ठीक है बेटा, यह Method समझ में आए गया होगा, देख लेना, वन डिग्री में का यहां formation होता है, कितने डिग्री में का formation होता है, वन डिग्री में का formation हो रहा है,